नमस्कार दोस्तों, मैं स्टूडेंट प्रोफेसर डॉक्टर अंतिमा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके चैनल HN Hindi में। तो दोस्तों, अब इस सीरीज में आज हम पढ़ेंगे यूनिट थर्ड जो है आपका साहित्य शास्त्र। ठीक है, हमने यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड कंप्लीट कर लिया है। यूनिट थर्ड साहित्य शास्त्र में जो वो साहित्य शास्त्र है वो दो भागों में विभाजित है, पहला काव्यशास्त्र और दूसरा पाश्चात्य काव्यशास्त्र, मतलब भारतीय काव्यशास्त्र और पाश्चात्य काव्यशास्त्र। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इनफैक्ट अब जो नए सिलेबस के अनुसार जो एग्जाम आ रहा है, नए पैटर्न में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसमें इन दोनों से काफी अच्छे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम भारतीय काव्यशास्त्र के कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलेंगे। सबसे पहले काव्यशास्त्र पढ़ना क्यों जरूरी है, तो देखो दो चीजें, हम भारतीय काव्य या हिंदी साहित्य के काव्य के लिए दो काव्यशास्त्र के सिद्धांतों पर ज्यादातर निर्भर रहते हैं जब भी हमें आवश्यकता होती है। मतलब हिंदी साहित्य को जब भी आवश्यकता रही है तो वो जिन दो काव्यशास्त्रों पर निर्भर हुआ हुआ है वो है पहला आपका भारतीय काव्यशास्त्र मतलब संस्कृत काव्यशास्त्र और दूसरा है पाश्चात्य काव्यशास्त्र। तो बिना इन दोनों की पढ़ाई के, बिना इन्हें समझे हम हिंदी साहित्य के काव्य को आसानी से या हिंदी साहित्य के साहित्य को आसानी से नहीं समझ सकते। तो उसी क्रम में हम पढ़ेंगे पहले आज भारतीय काव्यशास्त्र। तो इसका जो पहला आपका टॉपिक है वो है काव्य लक्षण। ठीक, काव्य लक्षण। अब काव्य लक्षण से हम क्या समझते हैं, मतलब काव्य का स्वरूप, लक्षण मतलब जो भी वस्तु है उसका ऐसा ऐसा क्या उदाहरण है जिससे वह काव्य निर्धारित होती है, मतलब काव्य का कैसा स्वरूप होता है उसको हम काव्य लक्षण में समझेंगे। बहुत सारे लोगों ने बताया कि काव्य कैसा है, क्यों है, किस तरह का है, क्या क्या उसकी प्रवृत्तियां विशेषताएं हो सकती हैं जिससे हम समझ सकते हैं कि ये जो आ, लिखी गई रचना है वो काव्य है, या फिर काव्य में क्या होना चाहिए, एक आदर्श कविता की क्या पहचान हो सकती है। ये सारी बातें हम आपने इस आगे पढ़ेंगे और इसको हम भारतीय काव्यशास्त्र मतलब भारतीय संस्कृत के विद्वानों द्वारा, साथ में अपने हिंदी के विद्वानों द्वारा और पाश्चात्य के विद्वानों द्वारा समझेंगे, जिन्होंने उन्होंने काव्य के क्या स्वरूप, क्या लक्षण बताए हैं, या कह सकते हैं कि काव्य की क्या परिभाषाएं दी हैं। इन्हीं परिभाषाओं ने जो उन्होंने दी है, जो लक्षण उन्होंने दिए हैं, उसी में हम काव्य के स्वरूप को समझते चलते हैं। तो भारतीय काव्यशास्त्र में कहें तो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, जो पहला नाम आता है वो है भरत मुनि का। भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में, इनका जो ग्रंथ है नाट्य शास्त्र, में सबसे पहली बार वृहद रूप से काव्य कैसा होना चाहिए, काव्य का स्वरूप कैसा हो, उसकी परिभाषा दी। काव्य कै, ये क्या बोलते हैं, काव्य कैसा होना चाहिए? ये कहते हैं कि मृदु ललित पदाढ्यम गूढ़ शब्दार्थ हीनम जनपद सुख बोध्यम युक्तिमनृत्य योज्यम बहुरसकृत मार्ग संधि संधान युक्तम स भवति शुभ काव्य नाटक प्रेक्षकाणम। मतलब ये नाटक में जो खेला जाने वाला काव्य है, नाटक में जो प्रयोग किए जाने वाला काव्य है, उसी के परिप्रेक्ष्य में उन्होंने काव्य की परिभाषा दी है कि काव्य होना कैसा चाहिए। ऐसा काव्य जिसमें मृदु पदों का प्रयोग किया गया हो, ना कि गूढ़ शब्दार्थहीनम। गूढ़ मतलब जो बहुत ज्यादा गूढ़ शब्द होते हैं जिनको आसानी से समझा ना जा सके, ऐसे शब्द शब्दार्थ से हीन होना चाहिए। मतलब कविता कैसी होनी चाहिए जो हमें सीधे सीधे पढ़ने से समझ में आ जाए, जो सबके सुखों के लिए हो प्रयोग किए जाने वाले हो, ऐसा ना हो कि वो आप कविता कर रहे हैं और उसमें किसी का तकलीफ है या किसी को बुरा लगे, ऐसा नहीं हो सकता है, होना चाहिए। अलग अलग युक्ति जिसमें हो सके, कई सारे रास्ते निकाले जा सके, अलग अलग रस प्राप्त किए जा सके, ऐसा उन्होंने जो कविता होती है, ऐसी कविता जो है शुभ काव्य है, वो नाटक में खेलने या नाटक में रखने जाने योग्य है। तो यहाँ पर आप जो देखते हो भरत मुनि की परिभाषा में इतने अलग अलग आपको एक दो तीन चार पाँच छः सात तरह के, छः सात तरह के लगभग ये स्वरूप अपने परिभाषा में, इस उदाहरण में, अपने इस श्लोक में वो बताते हैं कि नाटक का स्वरूप कैसा हो। उसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट आता है वो है अग्नि पुराण का। कहते हैं कि अग्नि पुराण सबसे प्राचीन मिलता है, काव्य का लक्षण या काव्य का स्वरूप जो है सबसे प्राचीन कहाँ मिलता है, वो है अग्नि पुराण की परिभाषा। ठीक है, ये क्या कहते हैं, संक्षेपाद वाक्य में स्टार्ट व्यवच्छिन्न पदावली काव्य स्फुट अलंकार गुण दोष वर्जित। अब ये साफ बोलते हैं, इसमें आपको पांच चीज जो है वो स्पष्ट दिखाई पड़ेगी। क्या? इष्टार्थ, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो है संक्षिप्त वाक्य। ठीक, एक तो इष्टार्थ मतलब इष्ट अर्थ हो, जो वो चाहे वो अर्थ प्रयुक्त हो। दूसरा संक्षिप्त वाक्य में होना चाहिए, बहुत ज्यादा खिंची हुई ना हो। अलंकार को यह इंपॉर्टेंट मानते हैं कि काव्य में अलंकार होना चाहिए। दूसरा गुण दोष, गुण होना चाहिए और दोष से वर्जित होना चाहिए। तो यह पांच चीज इन्होंने इंपॉर्टेंट मानी है अपने आ, श्लोक में कि काव्य का स्वरूप कैसा होना चाहिए, इन पांचों चीजों से गृहित होना चाहिए। ठीक है, अगली जो इंपॉर्टेंट परिभाषा है वह है दंडी की। दंडी अपने काव्यादर्श इनकी पुस्तक है, उसमें कहते हैं।
काव्य दर्शन की पुस्तक का नाम है, इसमें कहते हैं शरीर ताव दिष्टार व्यवच्छिन्न पदावली। साथ में इनकी एक और परिभाषा मिलती है, काव्य शोभा करान धर्मान अलंकार प्रचक्षते। मतलब ये कहते हैं काव्य की जो शोभा है ना, अलंकार के जो है, जो बढ़ाता है उसकी काव्य की शोभा को, ऐसा काव्य होना चाहिए जिसमें अलंकार युक्त हो और वह शोभा बढ़ाता हो। ठीक है, तो इस पे इन्होंने ज्यादा ध्यान दिया है। साथ ही ये देख रहे हैं कि आप ईष्ट अर्थ को भी, वह पदावली जो ईष्ट अर्थ से युक्त होनी चाहिए उससे अलग नहीं होनी चाहिए, वो कहते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट परिभाषा आता है वो है भामह का। ये आप नीचे देख सकते हैं, भामह की ये परिभाषा भी इंपॉर्टेंट है। तीसरे क्रम में आती है, कहते हैं शब्दार्थो सहितो काव्यम। काव्य वह है, देखिए एक तो पहले काव्य का जो अर्थ है ना वो केवल कविता से नहीं है, यहाँ काव्य का व्यापक अर्थ होता था, मतलब साहित्य से। पहले काव्य को साहित्य कहा जाता था, ठीक है, साहित्य के लिए, समग्र साहित्य के लिए काव्य शब्द का ही प्रयोग किया जाता था। तो वो कहते हैं कि काव्य या साहित्य वही है जो शब्द और अर्थ के साथ प्रयुक्त हो, मतलब ऐसा ना हो कि हम पढ़ रहे हैं और हमें समझ में ही नहीं आ रहा है, वह साहित्य आपके, वह काव्य आपके किसी भी प्रयोजन के लिए नहीं है, वो काव्य आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो इस पे ज्यादा जोर देते हैं। अगली जो इंपॉर्टेंट परिभाषा है वो है काव्य ग्राह्य अलंकारात सौंदर्य अलंकार। इन्होंने अलंकारों की ही विभूषणा पे ज्यादा जोर दिए हैं, अलंकारवादी आचार्य भी हैं इन्होंने। वामन ने अपने इनकी पुस्तक सूत्रवृत्ति में ये उदाहरण, ये परिभाषा दी है। अगला इंपॉर्टेंट है तदोषो शब्दार्थो सगुण अलंकृति पुनः कॉपी है, मम्मट की परिभाषा है। यहाँ इन्होंने कहा है कि दोषों से जो परे हो, शब्द और अर्थ से तो साथ लिए हो, और सगुण अलंकृति सब गुणों को लेकर के जो है वही काव्य रचने या गढ़ने योग्य होता है। इन्होंने भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें मांगा है, दोष से रहित होना चाहिए, अर्थ के साथ होना चाहिए और अलंकृत गुण होने चाहिए, ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषा है। इसके अलावा विश्वनाथ जो है इनकी परिभाषा भी इंपॉर्टेंट है। ये कहते हैं वाक्यम रसात्मकम काव्यम, वह वाक्य जो रसों से परिपूर्ण है, रस के साथ है, वही काव्य है। रसवादी आचार्य है विश्वनाथ, इन्होंने इसलिए काव्य में रस का होना जरूरी माना है, उसके स्वरूप में ही यह मानते हैं कि काव्य में रस इंपॉर्टेंट है, वही काव्य है जिसमें रस है। इसके अलावा जयदेव, महिम भट्ट, कुंतक आदि ने भी परिभाषा दी है जो इम्पोर्टेंट है। जयदेव, महिम भट्ट, कुंतक, इनकी भी परिभाषा या काव्य लक्षण इसके हिसाब से, प्रश्न के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा हेमचंद्र, जगन्नाथ की भी परिभाषा जरूर देख लेनी चाहिए, या चूंकि यहाँ पे जगह कम है, हमारे पास टाइम कम है, तो हम इसको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुए करते हुए चलते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं अंग्रेजी के विद्वानों की। अंग्रेजी के विद्वानों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने काव्य के स्वरूप को समझाते हुए यह बात बताई है, जिसमें आपके सबसे जो अच्छी परिभाषा जो लगती है और बहुत सरल भी है, वो है आपकी कॉलरिज की। कॉलरिज कहते हैं best word in best order. Coleridge कहते हैं क्या? Best word in best order, in their best order, मतलब सर्वोत्तम शब्द अपने सर्वोत्तम क्रम में जब आता है तो वह काव्य होता है, वही सबसे अच्छा काव्य है। या काव्य का लक्षण क्या है? Best word in best order. इसी क्रम में वर्ड्सवर्थ की परिभाषा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि poetry is the spontaneous overflow of powerful emotion, ठीक है, मतलब पावरफुल इमोशन जो का जो ओवरफ्लो होता है वह वर्ड्सवर्थ कहते हैं। आप इसकी परिभाषा, ये सारी परिभाषाएं इंपॉर्टेंट है अपने सिलेबस के हिसाब से, इसको आप देखते हुए चलेंगे और यह सीधे सीधे आप प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो इसकी इनकी परिभाषा को भी आप अच्छे से याद कर लेंगे। ये कहते हैं कि poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings, ठीक है। आगे इनकी परिभाषा लंबी है, it takes its origin from emotion recollect in tranquillity, मतलब शॉर्ट में अगर समझें तो कविता प्रबल मनोवेगों की अनुभूति है, जब मनोवेग हमारे अंदर से प्रबल मनोवेगों की अनुभूति है, ठीक है। आपको कोड बना करके याद करना होगा कि जैसे क्या कोड है, आप जैसे आपने भरत के साथ के साथ मृदु ललित एक कोड बना दिया कि ये इनका है, ताकि आपको पहचानने में ज्यादा हेल्प मिल सके। आप थोड़ा ट्रिकी पढ़ाई पढ़ना होगा, जैसे वर्ड्सवर्थ के साथ प्रबल मनोवेग आ जाएगा तो आप तुरंत समझ जाएंगे वो किसकी परिभाषा है, वर्ड्सवर्थ की है। Coleridge best word, best word किसके हैं, कॉलरिज के हैं, ठीक है। ऐसे ही एक और परिभाषा इंपॉर्टेंट है, वो है मैथ्यू अर्नाल्ड की। वह कहते हैं कि poetry is at bottom a criticism of life. उन्होंने पोएट्री को जीवन की आलोचना बताया है, ठीक है। अर्नाल्ड कहते हैं कविता क्या है, जीवन की आलोचना है। तो आप अर्नाल्ड और आलोचना, ये दो चीजों को आप कंबाइन कर लेंगे और जहां भी आलोचना शब्द आया आपको दिमाग में तुरंत हो जाना चाहिए कि किसकी है, अर्नाल्ड की है। इसी प्रकार से PB Shelley, Kant, Dryden, Chambers Coates की परिभाषाएं जो हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो परीक्षा में पूछी जाएंगी या पूछी जाती रही हैं।
अब हिंदी के बात करें तो रीतिकाल के बहुत सारे आचार्यों ने कविता के स्वरूप को बताने का प्रयास किया है, जैसे भिखारी दास, चिंतामणि, इन लोगों ने कविता के स्वरूप को अपने स्तर पे बताने का प्रयास किया, लेकिन हर वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत क्लियर नहीं है। केशव दास भी अपने दोहे में परिभाषा को क्लियर करते हुए चलते हैं। हम बात करते हैं हिंदी साहित्य के विद्वानों की। हिंदी साहित्य के विद्वानों ने भी कविता के को और कविता के स्वरूप को बताने का प्रयास किया है, जिसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम आ, है। महावीर प्रसाद द्विवेदी को हम शॉर्ट में एमपीडी कहें तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जो कि परिभाषा जो है वह इम्पोर्टेंट, वो कहते हैं कि अंतःकरण के वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है। मतलब हमारे भीतर जो वृत्तियां, जो व्यवहार हो रही हैं, वह जब चित्र रूप में बाहर आती हैं तो वह कविता कहलाती हैं। इसी तरीके से प्रसाद की परिभाषा भी इम्पोर्टेंट है। प्रसाद कहते हैं कविता क्या है? कविता आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति है। तो प्रसाद के साथ आप संकल्पात्मक याद कर लें। क्या है? प्रसाद कहते हैं कि कविता आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति है। उसी प्रकार से पंत कहते हैं कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। क्या कहते हैं? कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। तो आप पंत से परिपूर्ण एक लॉजिक लगा लेंगे साथ में, पंत परिपूर्ण, ठीक है। ये आपको याद करने का ट्रिक्स है, है कि आप ऐसे ही ट्रिक बना करके याद करेंगे, ठीक है। इसके अलावा रामचंद्र शुक्ल ने परिभाषा दी है कि कविता को ये जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। कविता क्या है? कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। तो रामचंद्र शुक्ल और अभिव्यक्ति, इस तरह का आप कोडिंग लगा लेंगे। कोडिंग लगाकर देखो याद करना इस समय इसलिए जरूरी है कि वो आपको आसानी से याद हो जाता है। और जब आप लिखोगे और नोट्स बनाओगे ना, परिभाषा के बगल में इस तरीके से या फिर किसी अलग पेन से उसको ऐसे दो चीज को ऐसे घेर देना, ताकि वो चीजें तुम्हारे दिमाग में ना ज्यादा याद रहे, ठीक है। तो काव्य के लक्षण को परिभाषित करते हुए इन विद्वानों ने ये सारे अपने विचार स्पष्ट करे हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। अब हम आते हैं काव्य हेतु पर, ठीक है।
तो काव्य हेतु।